Hello Friends, नमस्कार। मैं राजन और आप देख रहे हैं Mechanical Engineering Skills. तो फ्रेंड्स, आज हम अपनी इस वीडियो में आपको Fitting tools के बारे में बताएंगे, कौन कौन से टूल्स यूज करते हैं, marking tools, measuring tools, hand tools, सभी टूल्स के बारे में डिस्कस करेंगे हम आज अपनी इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमारे नए व्यूवर्स हैं वो हमारे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं हमारे चैनल की नई अपडेट्स वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। तो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं पीपीई, जो हमारे पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट हैं जो हम अपनी सेफ्टी के लिए यूज़ करते हैं। सबसे पहले ये हमारे सेफ्टी ग्लासेस, हेलमेट्स, हमारे ग्राइंडिंग हेलमेट या हेलमेट्स, उसके बाद हमारे सेफ्टी शूज़, सेफ्टी शूज़ के बाद ये hand gloves, safety hand gloves, उसके बाद माउथ मास्क, उसके बाद देखिए ये हमारा v -block है, इसको v -block, इसके साथ ही हमारी क्लैंप रहती है किसी जॉब के, इस तरह से हम इसको क्लैंप कर सकते हैं। v -block के बाद ये देखिए हमारा आगे डायल टेस्ट इंडिकेटर है। हमारे दो टाइप्स के हैं यहाँ पर, ये हमारा प्लंजर टाइप है और ये लीवर टाइप। इसके बाद vernier caliper, measuring tape. उसके बाद ये देखिए आप यहाँ से ये देखते हैं कि इसका हमारा डेप्थ वर्नियर कैलिपर, इसको बोलते हैं हम डेप्थ वर्नियर कैलिपर। उसके बाद micrometers, हमारा ये micrometers, digital micrometer, outside micrometer, ये हमारा डायल वर्नियर कैलिपर है, डायल वर्नियर कैलिपर। इसके बाद ये देखिए कॉम्बिनेशन सेट, ये प्रोटेक्टर जो किसी भी डिग्री को मेजर कर सकते हैं हम इससे। ये micrometers हमारे 0 से 25 की रेंज है, ये हमारा 25 to 50 की रेंज में माइक्रोमीटर। डेप्थ माइक्रोमीटर, किसी भी जॉब की डेप्थ को मेजर करने के लिए हम डेप्थ माइक्रोमीटर यूज़ करते हैं। उसी का हमारा ये डिजिटल माइक्रोमीटर है, आउटसाइड डिजिटल माइक्रोमीटर है। उसके बाद ये बोर गेज, ये देख सकते हैं आप यहाँ सरफेस गेज, इसको बोलते हैं सरफेस गेज। जॉब की किसी भी Lathe machine पे जॉब के सेंटर को बांधने के लिए हम यूज़ करते हैं इसको। हमारी एंगल प्लेट्स देख सकते हैं आप, एंगल प्लेट।
उसके बाद देखिए ये हमारी वाइस है, इसको बोलते हैं बेंच वाइस। बेंच वाइस के बाद ये हमारा डिवाइडर्स हैं। ये किसी भी सर्कल आर्क वगैरह लगाने, हमें बड़े बड़े सर्कल लगाने के लिए हम डिवाइडर्स का यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद किसी भी जॉब पर हमें नंबरिंग करनी है, उसके लिए हम ये लेटर पंच है, नंबर पंच है। उसके बाद ये हमारे पंच, स्क्राइबर्स, किसी भी जॉब पर मार्किंग करने के लिए स्क्राइबर। उसके बाद ये वेट सेल हुक्स हमारे क्लैम्प करने के लिए, रस्सी वगैरह क्लैम्प करने के लिए हम weight sheel hook use करते हैं। उसके बाद ये देखिए हमारे लॉकिंग नट्स हैं, ये इसको बोलते हैं हम लॉकिंग नट्स। आप देख सकते हैं यहाँ पर इसमें इस तरह से आगे नाइलॉन लगी होती है इसके ऊपर, आगे हेड पर, इसको बोलते हैं हम लॉकिंग नट्स। आप देख रहे हैं यहाँ से नाइलॉन लगी हुई है इसके ऊपर और ये हमारा इस तरह से ये लॉकिंग नट्स हैं। इसमें लॉकिंग नट्स हम कई तरह की यूज़ कर सकते हैं, यूज करते हैं। इसमें ये देखिए आप, इसमें इसके ऊपर कैप लगी हुई है, ये लॉक कर सकती है यहाँ से, ये कैप है, कैप लॉकिंग नट्स है। उसके बाद ये gasket है, किसी भी लीकेज वगैरह को रोकने के लिए हम इसकी सीट्स पैकिंग बना सकते हैं, gasket. इसके बाद ये लॉकिंग नट, ये हमारे हेक्सागोनल नट एंड बोल्ट्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट साइजेस में nut bolt and washers, different different sizes में हमारे nut and bolt, hexagonal nut bolt हैं। वाइस हमारी इसके साथ। इसके बाद हम देखिए यहाँ पर hand tools है हमारे। hand tools में ये हमारे ring spanner, D spanners, adjustable spanners, ये हमारे सारे hand tools हैं। hand tools में इसके बाद ये हमारा स्क्रू ड्राइवर सेट्स हैं, screw driver set. उसके बाद देखिए ये हैमर्स हैं हमारे हैमर्स। इसमें सबसे पहले ये देखते हैं हम बॉल पिन हैमर है ये हमारा, इसका पेन आगे से बॉल की शेप में, ये बॉल पिन हैमर। इसके बाद देखिए ये हमारा क्रॉस पिन हैमर, इसको बोलते हैं हम क्रॉस पिन हैमर। आप देख सकते हैं इसका हैंडल से, इसका जो फेस है वो हैंडल से क्रॉस में है, इसलिए हम इसको बोलते हैं क्रॉस पिन हैमर। और जो होता है हमारा एक और स्ट्रेट पिन, वो हैंडल से बिल्कुल स्ट्रेट में रहेगा, उसका जो ये पेन है वो हैंडल से स्ट्रेट में रहेगा, इसलिए उसको बोलते हैं स्ट्रेट पिन हैमर। इसके बाद ये देख सकते हैं आप यहाँ पर क्ला हैमर्स हैं, इसको बोलते हैं क्ला हैमर। हैमर्स के साथ हमारा ये रैचेट स्टॉक है, इंटरचेंजेबल रैचेट स्टॉक। इसके बाद प्लायर्स हैं हमारे डिफरेंट डिफरेंट प्लायर्स के साथ ये देखिए आप क्लैंप, इसको देख सकते हैं। क्लैंप किसी भी जॉब्स में ड्रिलिंग करनी है या कहीं पर क्लैंप करना होता है तो उसके लिए हम इसको बोलते हैं सी क्लैंप। तो क्लैंप करने के लिए हम सी क्लैंप का यूज़ करते हैं।
सी क्लैम्प के साथ ये हमारा आगे देखते हैं, ये कैलिपर्स हैं हमारे, इसको बोलते हैं इनसाइड कैलिपर। ये हमारा किसी भी जॉब की इनसाइड मेजर करने के लिए हम इनडायरेक्ट Measuring Instrument है, इसको बोलते हैं इनसाइड कैलिपर। और ये आउटसाइड कैलिपर, ये हमारे आउटसाइड कैलिपर्स। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर ये स्प्लिट लेवल है। किसी भी जॉब को हमें सरफेस को चेक करना है, उसकी सरफेस को चेक करने के लिए इस तरह से हम इसका लेवल चेक कर सकते हैं यहाँ पर इस एयर बबल्स के ज़रिए। इसको बोलते हैं स्प्लिट लेवल। स्प्लिट लेवल के साथ यहाँ पर ये वार्डिंग फाइल है, देख सकते हैं आप इसको, ये वार्डिंग फाइल है हमारी। नाइफ एज फाइल देख सकते हैं आप, नाइफ एज फाइल है ये। अब देखिए ये स्पेशल फाइल्स होती है हमारी, अलग से हम इनका यूज़ करते हैं, इसको बोलते हैं feather edge file, feather edge file. इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर ये ट्रायंगुलर फाइल है हमारी, 150 mm की लेंथ में ट्रायंगुलर फाइल। उसी के बाद ये राउंड फाइल 250 mm, 250 mm की length round file. Square file, इसको बोलते हैं स्क्वायर फाइल। किसी भी स्क्वायर्स कोने वगैरह स्क्वायर्स बनाने के लिए हमें इसकी ज़रूरत पड़ती है, 150 mm की लेंथ में है। इसके बाद यही सेम ही स्क्वायर फाइल है, इसकी लेंथ 250 mm। उसके बाद ये देखिए फिलर गेज, इसको बोलते हैं हम फिलर गेज। इसमें देखिए लीप्स होती है डिफरेंट डिफरेंट साइजेस की, अलग अलग। दो मैचिंग पार्ट्स हम मेल और फीमेल जॉब जो बनाते हैं उसके अंदर क्या गैप रह जाता है, उस गैप को चेक करने के लिए हम इसको फिलर गेज का हम यूज़ करते हैं, फिलर गेज का। तो फ्रेंड्स ये तो था हमारा टूल्स के बारे में कि फिटिंग शॉप में हम किस किस तरह के टूल्स यूज़ करते हैं और भी यूज़ करते हैं। हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे और हर एक टूल्स के बारे में डिस्क्राइब करेंगे। फ्रेंड्स उसके बाद हम डिस्कस करते हैं मशीन्स के बारे में। सबसे पहले डिस्कस करते हैं हमारा बेंच ग्राइंडर, इसको बोलते हैं हम बेंच ग्राइंडर। किसी भी टूल्स की शार्पनेस करने के लिए, टूल्स को शार्प करने के लिए, ग्राइंड करने के लिए हम बेंच ग्राइंडर का यूज़ करते हैं। उसके बाद ये देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर, इसको बोलते हैं सरफेस ग्राइंडर हमारा। किसी भी जॉब के सरफेस को फिनिश करने के लिए सरफेस ग्राइंडर का यूज़ कर सकते हैं। सरफेस ग्राइंडर, जहाँ से इसको हम स्टार्ट कर सकते हैं।
सरफेस ग्राइंडर, इसको बोलते हैं सरफेस ग्राइंडर। इसके बाद Milling machine, मिलिंग operation कर सकते हैं हम इससे, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों टाइप्स के ऑपरेशन कर सकते हैं। Milling machine अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर वर्टिकल हेड लगाया हुआ है हमने, अभी स्टार्ट करके दिखाते हैं, आप देख रहे हैं यहाँ से, इसको बोलते हैं हम Milling machine. इसके बाद डिस्कस करते हैं हम ये एनविल हमारी, कोई भी स्ट्राइकिंग का काम, पंचिंग करनी है, चोट करनी है, इसको हैमरिंग करनी है, उसके लिए हम एनविल का यूज़ करते हैं। उसके बाद ये ड्रिलिंग machine हमारी, इसको बोलते हैं हम ड्रिलिंग machine. इसके बाद हम देखते हैं टैपिंग machine, जो अब हम किसी भी जॉब में इंटरनल थ्रेड्स को काटने के लिए टैप का यूज़ करते हैं, उसी हम इसे machine से भी कर सकते हैं हम टैपिंग। उसके लिए हम टैपिंग machine का यूज़ करते हैं, आप देख सकते हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पर इसकी रोटेशन क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज दोनों डायरेक्शन में मूव कर रही है। ये हमारी टैपिंग machine. उसके बाद फ्रेंड्स ये हमारी Lathe machine. इस machine पर हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के ऑपरेशंस कर सकते हैं, Lathe machine. इसके बाद फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर ये हमारा पावर हेक्सा, देख सकते हैं आप यहाँ से पावर हेक्सा, आप देख सकते हैं यहाँ से पावर हेक्सा। उसके बाद देखते हैं हम यहाँ पर ये हमारी सीएनसी machine है, CNC lathe, CNC turning, देख सकते हैं यहाँ पर ये सीएनसी लेथ है, ये इसका कंट्रोलिंग पैनल है।
तो फ्रेंड्स, ये तो था हमारा फिटिंग शॉप में यूज होने वाले टूल्स और मशीनरी के बारे में। और भी ज़्यादा टूल्स और इंस्ट्रूमेंट में डिस्कस करेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो के बारे में, नेक्स्ट वीडियो में। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के ज़्यादा से ज़्यादा SUBSCRIBE करें, शेयर करें and hit the bell icon for more updated video. Thanks for watching. Thank you.